लगता है अब पाकिस्तान को अपनी बेइज्जती की आदत पड़ चुकी है। जब तक बेइज्जती ना हो जाए तब तक घुसे रहते हैं, कहीं ना कहीं बात करते रहते हैं, जब बेइज्जती होती है तभी पुल आउट करते हैं। ऐसा अभी हाल में हुआ जब पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने एक Indo Pacific मीटिंग European Union की जो हो रही थी पेरिस में, उसमें खुद को शामिल करने के लिए, उस, उसमें शिरकत करने के लिए उन्होंने एक रिक्वेस्ट की। यूरोपियन यूनियन ने सीधे सीधे डिक्लाइन कर दिया, बोला कि आप इसमें नहीं आ सकते। ये मीटिंग जो थी इंडो पैसिफिक रीजन के लिए थी, मतलब इंडियन ओशन जहां से 60% का ग्लोबल ट्रेड जाता है वर्ल्ड का, उसकी सिक्योरिटी और उस इंडो पैसिफिक एरिया की सिक्योरिटी के लिए थी, जिसमें 30 से ज़्यादा कंट्रीज शामिल थे। हमारे external affairs minister S Jaishankar साहब भी उसमें थे और बाकी भी थे। ये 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 22 फरवरी को ये मीटिंग हुई थी और इसमें ज्वाइन करने के लिए रिक्वेस्ट देने के साथ साथ और भी जगह उन्होंने ज्वाइन करने के लिए रिक्वेस्ट दी थी यूरोपियन यूनियन ने, लेकिन वो ज्वाइन नहीं कर पाए, ज्वाइन उन्होंने करवाया नहीं गया। खैर, यूरोपियन यूनियन बेसिकली चाहता है कि इंडो पैसिफिक रीजन और इंडियन ओशन में सिक्योरिटी, मैरीटाइम सिक्योरिटी जो है या दूसरी सिक्योरिटीज जो है वो साथ आए और लाइक माइंडेड कंट्रीज और जो कंट्रीज वर्ल्ड के फेवर में काम कर रहे हैं उनको रखा जाए। China तो वो बिल्कुल नहीं चाहता। तो ये पाकिस्तान का China में के पाले में होना ये दिक्कत दे रहा है। पाकिस्तान को भी ये बात पता है कि हम वहां से फंस रहे हैं, लेकिन फिर भी क्या करें, पाकिस्तान को चीन की वो आ, क्या बोलते हैं, शहद से मीठी दोस्ती, अब उसी में फंसते हैं। यूरोपियन यूनियन China को अपना राइवल मानता है और उनकी सिक्योरिटी पॉलिसी जो है वो इस चीज़ पर टिकी हुई है कि एशिया से उनका जो ट्रेड है वो यूरोप यूरोपियन यूनियन का ट्रेड, उसकी सेफ्टी हो पाए, इसलिए वो कर रहे थे। पाकिस्तान के आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने एक और मीटिंग भी मांगी थी, एक और मीटिंग के लिए भी बोला था, वो थी यूरोपियन यूनियन के high representative for foreign affairs and security policy Josep Borrell Fontelles के साथ। ये मीटिंग भी डिनाई कर दी गई। डिनाई इसलिए की गई कि उन्होंने बोला कि भैया आप कौन हो, आपके आप आर्मी चीफ हो, आप कोई डिप्लोमेटिक आदमी नहीं हो, आपसे हम मीटिंग क्यों करें और आपके साथ मीटिंग करने का हमें कोई शौक नहीं है। आप पाकिस्तान पाकिस्तान के हो, China से मीटिंग करो, हमसे क्यों कर रहे हो, हम आपसे खुश नहीं हैं। जनरल बाजवा जो हैं वो इससे पहले म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में भी जाना चाहते थे, लेकिन उनको वहां पर भी ब्लॉक कर दिया गया। इस बार बोला गया कि आपके national security adviser Moeed Yusuf वो यहां पर हैं, वो मीटिंग कर रहे हैं, आपकी जरूरत नहीं है। खैर इसमें तो कोई शक नहीं कि जब एक आदमी वहां पे बैठा है, वो भी पॉलिटिकल आदमी बैठा है, तो वो दूसरा क्यों आएगा। लेकिन जनरल बाजवा को अब उनको भी ना एक शौक चढ़ गया है, आर्मी चीफ के साथ साथ वो ये शौक उनको ये चढ़ा है कि मैं प्रेसिडेंट मुशर्रफ की तरह हर मीटिंग में भी जाऊं। इमरान खान क्या कर रहे हैं, अंडे दे रहे हैं। खैर इमरान खान कुछ भी करे और आर्मी चीफ कंट्री चलाने की प्लान बनाए, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान को एक बात अच्छी तरह से पता है, जो रीजन है इन सारी मीटिंग्स के डिनाइल का, रीजन क्या है? रीजन ये है कि तालिबान को जो अनलिमिटेड सपोर्ट था पाकिस्तान, उससे पूरा यूरोप नाराज है, पूरा अमेरिका नाराज है, यूएन भी नाराज है। लेकिन पाकिस्तान ये सोचता है कि हम झूठ बोलेंगे और सब हमारे झूठ मानेंगे, इसलिए पाकिस्तान को ये लगता है कि चलने दो, झूठ हमने बोल दिया और झूठ मान गए सबके सब, हम अपना ये काम भी करते रहेंगे, आतंकियों को समर्थन भी देते रहेंगे, China के पाले में भी बैठे रहेंगे और यूरोपियन यूनियन में भी घुस जाएंगे। ऐसा होता नहीं है, आपको एक साइड लेनी पड़ती है। इंडिया की पॉलिसी भी तो बिल्कुल क्लियर है, पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स, अगर आर्मी चीफ पाकिस्तान का पॉलिसी बनाएगा जिसको डिप्लोमेट्स रिपोर्ट नहीं करते हैं, तो वो ऐसे ही पॉलिसी बनेगी। क्या उनको ये भी नाराजगी है यूरोपियन यूनियन को कि फ्रेंच एम्बेसडर के खिलाफ, पहले फ्रेंच एम्बेसडर को निकालने की बात की इमरान खान ने, उसके बाद इतने प्रोटेस्ट हुए और उसके बाद वहां पर इतना हंगामा हुआ। तो भाई एक और कंट्री का, यूरोपियन यूनियन के, इस समय तो प्रेसिडेंसी है फ्रांस के हाथ में, यूरोपियन यूनियन के एक आदमी जो कि एक एक मेंबर जो कि इतना इंपॉर्टेंट मेंबर है, आप उसके खिलाफ हंगामा कर रहे हैं, पूरी दुनिया को भड़का रहे हैं, तो यूरोपियन यूनियन माफ कर देगा आपको? अभी एफएटीएफ का रिजल्ट आ जाएगा, देखिए बहुत दिन से नहीं आया, काफ़ी दिन से सेशन चल रहा है, आ जाना चाहिए, आएगा ना तो पता चलेगा क्या रिजल्ट आया। खैर इसमें भी, और दूसरा जो ये ब्लास्फेमस का के साथ जो ब्लास्फेमी लॉ है और ब्लास्फेमी का जो गेम है, इससे भी इससे भी लोग परेशान हैं, इससे भी यूरोपियन यूनियन परेशान है। और ये चीज़ उन्होंने साफ बोली यूरोपियन यूनियन ने कि भैया ये बाजवा साहब आएंगे क्यों, आर्मी चीफ हैं, हम भी इज्जत करते हैं, सब इज्जत करते हैं, लेकिन बाजवा साहब का काम ये है क्या? बाजवा साहब का काम ये है कि वो आ, किसी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में जाएं? क्यों जाएं? अगर आप अपनी कंट्री के इस्लामिक अफेयर्स मिनिस्टर को भेज देंगे तो वो मान लेंगे क्या? एक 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 डिप्लोमेसी में एक डिप्लोमेसी में एक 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 बोलते हैं प्रोटोकॉल, ये प्रोटोकॉल्स कोई मानते नहीं हैं या प्रोटोकॉल जानते नहीं हैं या प्रोटोकॉल समझते नहीं हैं। आर्मी चीफ हर जगह घुसना चाहते हैं, फिर क्यों?